Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सितंबर में जन्मे हुए लोगों का क्या और कैसा स्वभाव होता है। जिस तरीके की राशियों का प्रभाव लोगों के व्यक्तित्व पर पड़ता है, उसी प्रकार जन्म माह का भी प्रभाव पर्सनालिटी पर साफ-साफ दिखाई देता है। आज हम बात करेंगे सितंबर में जन्मे हुए लोगों का स्वभाव कैसा होता है। सितंबर में जन्मे हुए लोग काफ़ी स्मार्ट और संकोची स्वभाव के होते हैं। आमतौर पर ये कोमल स्वभाव के मालिक होते हैं, लेकिन लोगों के सामने खुद को काफ़ी कठोर दिखाने का प्रयास करते हैं। सितंबर में जन्मे हुए लोग दिमाग से काफ़ी तेज होते हैं। आमतौर पर ऐसे लोग शॉर्ट हाइट, गेहुए रंग के होते हैं। इन्हें जीवन में काफ़ी कुछ मिलता है, लेकिन उसे पाने के लिए इन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। ये लोग काफ़ी मेहनती और धनी भी होते हैं। ये रोमांटिक होते हैं और अक्सर प्रेम विवाह ही करते हैं। इनकी इच्छाएं बहुत प्रबल होती हैं। ये ईमानदार पार्टनर भी साबित होते हैं। ये गुस्सैल भी हो सकते हैं, जो कि इनकी सबसे बड़ी दिक्कत है, लेकिन अपना गुस्सा जो होता है यह किसी के भी सामने बहुत आसानी से प्रकट कर देते हैं। ये काफ़ी क्रिएटिव होते हैं और इसी वजह से ये काफ़ी मशहूर भी होते हैं। खोजबीन में इन लोगों का दिमाग काफ़ी तेज होता है। सितंबर में जन्मे हुए लोग कई क्षेत्रों में चमक सकते हैं, जैसे कि विज्ञान, media, television, research, police, computer, programming, medical आदि। सितंबर में जन्मे हुए लोग संचार शक्ति उन लोगों की बहुत अच्छी होती है। यह सामने वाले से अपनी बात को मनवा ही लेते हैं। इन लोगों को नौकरी चाकरी में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है शुरुआत में। बाद में धीरे धीरे जैसे समय गुजरता है तो इन लोगों को अपना प्रोफेशन पसंद आने लगता है और यह लोग तरक्की के रास्ते पर चलने लगते हैं। सितंबर में जन्मे हुए लोगों के बारे में एक बहुत बुरी बात है, जो कि इनकी इच्छा शक्ति कम होती है और इनको नशे की लत भी लग सकती है, इसलिए यह चीज़ इन लोगों को ध्यान देने की ज़रूरत है। बहुत मेहनती तो होते ही हैं जो लोग सितंबर में पैदा होते हैं और बहुत ही एक तरीके से अगर देखा जाए तो अच्छा स्वभाव लेके पैदा होते हैं। प्यार मोहब्बत में यह लोग सुरक्षा चाहते हैं, सामने वाले ने धोखा दिया तो बर्दाश्त नहीं कर पाते। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।